आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि आप अपने Jio Phone Next में यहाँ पर किसी भी ऐप पर पासवर्ड कैसे लगा सकते हैं, यानी कि किसी भी ऐप पर लॉक या फिर पासवर्ड कैसे सेट कर सकते हैं। तो आइए आज की इस वीडियो में जानते हैं। यहाँ पर आपको इसके लिए प्ले स्टोर को ओपन करना होगा और प्ले स्टोर को ओपन करने के बाद आपको ऊपर सर्च बार पर क्लिक करके टाइप करना है ऐप लॉक DENG। आप सेम यहाँ पर सर्च करिए प्ले स्टोर पर। उसके बाद आपके सामने यहाँ पर इस टाइप का पेज आ जाएगा। यहाँ पर एक एप्लीकेशन आएगा, आप देख सकते हैं ये वाला 8.6 MB का है, तो इस पर क्लिक करके आप इंस्टॉल का एक बटन देख सकते हैं, तो इंस्टॉल पर क्लिक करिए। उसके बाद आपको थोड़ा सा वेट करना है और आपका एप्लीकेशन कुछ सेकंड्स में इंस्टॉल हो जाएगा। अब यहाँ पर ओपन का ऑप्शन आ जाएगा, तो ओपन करिए। ओपन करने के बाद जो लॉक आप एप्लीकेशंस पर सेट करना चाहते हैं यहाँ पर कर सकते हैं। एक्सेप्ट पर क्लिक करिए, उसके बाद लॉक एंटर करिए, उसके बाद फिर से एंटर करिए कंफर्म करने के लिए। और उसके बाद इन सब एप्लीकेशंस को अगर आप लॉक करना चाहते हैं तो नीचे लॉक पर क्लिक करके कर सकते हैं। अगर आप इनमें से कोई एप्लीकेशन लॉक नहीं करना चाहते तो अनसेलेक्ट कर दीजिए कुछ इस टाइप से। और यहाँ पर इनमें से एक ऐप आपको सेलेक्ट करना होगा, जैसे कि हम व्हाट्सएप को सेलेक्ट करते हैं। उसके बाद नीचे लॉक का ऑप्शन आएगा, तो इस पर क्लिक करके ऐसा पेज आएगा। तो अब यहाँ पर आपको परमिशन को अलाउ करना है, तो फर्स्ट परमिशन पर क्लिक करके यहाँ पर आ जाएगा यूसेज एक्सेस अलाउ करने के लिए। ऐप लॉक पर क्लिक करके परमिट यूसेज एक्सेस पर क्लिक करके अलाउ करिए। उसके बाद एक्सेसिबिलिटी पर क्लिक करिए, ऐप लॉक पर क्लिक करके यूज ऐप लॉक को ऑन करिए, उसके बाद अलाउ करिए। उसके बाद आपको ओके का ऑप्शन मिलेगा, तो ओके कर दीजिए। उसके बाद ऐसा पेज आपके सामने आएगा, तो अब यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिलेगा ऐप्स, ऐप्स पर क्लिक करिए। नीचे आपके अनलॉक्ड में सारे एप्लीकेशन आ जाएंगे जिसे आपने लॉक नहीं किया है, तो सेलेक्ट करके आप इस टाइप से लॉक कर सकते हैं कोई भी एप्लीकेशन। उसके बाद बैक आ सकते हैं और आप देख सकते हैं लॉक्ड में ये एप्लीकेशन आ जाएंगे। तो अब यहाँ पर एग्जाम्पल के लिए हम चेक कर लेते हैं व्हाट्सएप को ओपन करके, और आप देख सकते हैं हमारा ऐप लॉक यानी कि ऐप पर पासवर्ड लग चुका है। तो इस टाइप से आप अपने Jio Phone Next में एप्लीकेशन पर पासवर्ड लगा सकते हैं। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें।